राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको सोमवती अमावस्या की बहुत ही सरल पूजा विधि बताऊंगी। देखिए, जब अमावस्या तिथि सोमवार के दिन आती है तो उसे सोमवती अमावस्या कहते हैं। सुहागन महिलाएं अपने अखंड सुहाग और घर में सुख शांति के लिए सोमवती अमावस्या का पूजन करते हैं। बहुत सी जगह तो पूरा दिन व्रत करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर सोमवती अमावस्या के दिन सुबह पीपल की पूजा करने के बाद खाना खा लेते हैं। तो आपकी मर्जी है, आप पूरे दिन का व्रत भी कर सकते हैं या आप पूजा तक का व्रत भी कर सकते हैं। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल का पूजन किया जाता है, तो आपके घर के आसपास कोई भी पीपल का पेड़ हो वहां पर आप पूजन कर सकते हैं। हम सब लोग जा रहे हैं सोमवती अमावस्या का पूजन करने। अभी पूजन हम कैसे करते हैं इसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगी, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
और ये 108 चीजें हमें बांट देनी होती हैं। तो देखिए मैंने भोग यहाँ पर चढ़ा दिया है। उसके बाद फिर हम कथा सुनेंगे। तो कथा सुनने के लिए एक लोटा जल हम ले लेंगे। जल लेकर अपने सीधे हाथ में हम फूल ले लेंगे। आप फूल ले सकते हैं या फिर आप चावल भी हाथ में ले सकते हैं। तो हाथ में हमने फूल ले लिया है। अब हम सोमवती अमावस्या की कथा सुनेंगे। सोमवती अमावस्या के दिन शोभा धोबन की कथा सुनी जाती है। कथा का वीडियो आपको चैनल पर अलग से मिल जाएगा, क्योंकि अगर मैं यहीं पर कथा सुनाऊंगी भी तो फिर वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए कथा का वीडियो मैंने अलग कर दिया है। सुनने के बाद ये फूल हम समर्पित कर देंगे और इसके बाद फिर हमें परिक्रमा करनी है। परिक्रमा करने के लिए आप कलावा ले सकते हैं या कच्चा सूत आप ले सकते हैं। जहां पर भी हमने पूजा की है ना, वहीं पर खड़े होकर हमें इस सूत को पेड़ पर थोड़ा सा अटका देना है। वहां पर और भी धागे बंधे हुए होंगे, उन्हीं पर आप अटका दीजिए। उसके बाद क्लॉकवाइज हमें परिक्रमा करनी है। देखिए 108 परिक्रमा हो सके तो आप 108 परिक्रमा कीजिएगा, क्योंकि सोमवती अमावस्या के दिन 108 परिक्रमा का बहुत अधिक महत्व है। लेकिन अगर आप 108 परिक्रमा करने में समर्थ नहीं हैं तो कम से कम आप 8 परिक्रमा तो जरूर जरूर करें। जहां से आपने परिक्रमा शुरू की थी ना, वहीं पर परिक्रमा हमारी पूर्ण हो जाएगी। परिक्रमा करने के बाद फिर हमें आरती करनी है। तो जो दिया हमने लिया है उसी को 5 बार या 7 बार क्लॉकवाइज घुमाकर हम आरती करेंगे। आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगे। इसके बाद देखिए जो भी आप खाने की 108 चीजें बांटने के लिए लेके आए थे ना, या तो घर से ही मिनस के ले आए या तो आप उनको यहाँ पर भी मिनस सकते हैं। तो पहले हम उन्हें मिनस देंगे। तो देखिए मिनसने के लिए हम अपने हाथ में पल्लू लेंगे, थोड़ा सा जल लेंगे और क्लॉकवाइज 2 बार इसके ऊपर से इस तरह से वार देंगे। इस तरह से हम मिनस देंगे। अब हमें ये बांट देनी है और हमें नहीं खानी है, हमारे बच्चों को नहीं खानी है, बाकी हम किसी को भी ये चीजें बांट सकते हैं। यहाँ पर हमारी पूजा पूर्ण हो जाती है। पूजा के बाद आप जो भी आपने खाने की चीजें ली है वो सभी में बांट दें। और देखिए जब आप सोमवती अमावस्या की पूजा करते हैं ना सुबह सुबह, तो पूजा से पहले आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है, पानी भी इससे पहले हमें नहीं पीना होता है। सोमवती अमावस्या की जब आप पूजा कर लें उसके बाद ही आप चाय पानी पी सकते हैं। अगर आपने व्रत किया है तो फिर आप चाय पानी पी लीजिए या फल फ्रूट खा लीजिए उसके बाद। और अगर आपने व्रत नहीं किया है तो पूजा के बाद फिर आप खाना खा सकते हैं। इस तरह से बहुत ही सरल विधि से आप सोमवती अमावस्या की पूजा कर सकते हैं। और अगर आपको पीपल का पेड़ नहीं मिलता है, आपके आपके आसपास पीपल का पेड़ नहीं है, तो फिर आप सोमवती अमावस्या पर तुलसी जी का पूजन भी कर सकते हैं। तुलसी जी का पूजन कैसे किया जाएगा इसका वीडियो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा, उसका लिंक मैं आपको। हाँ, सोमवती अमावस्या के दिन कथा जरूर सुनना, क्योंकि कथा सुनकर ही ये पूजा पूर्ण होती है। तो कथा का वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल ही जाएगा, आप वहां से सुन सकते हैं। फ्रेंड्स, सोमवती अमावस्या की ये बहुत ही सरल विधि है। आपको ये विधि अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।